हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग करेंगे सर्कुलर मोशन के बेसिक्स। मोशन इन प्लेन का जो चैप्टर है टू डायमेंशनल मोशन वाला, उसमें हम लोग दो ही मैक्रो एग्जांपल्स करते हैं, एक प्रोजेक्टाइल मोशन का, एक सर्कुलर मोशन का, यूजुअली जो सिलेबस में करते हैं। तो सर्कुलर मोशन भी एक टू डायमेंशनल मोशन का एग्जाम्पल है। सर्किल एक टू डायमेंशनल फिगर होता है, सर्किल का three D counter part sphere होता है। तो सर्किल में चलने का मतलब ये है कि कोई ऑब्जेक्ट है, कोई पार्टिकल है, कोई बॉडी है, वो इस तरीके से चल रही है कि उसकी एक फिक्स पॉइंट से डिस्टेंस, और वो फिक्स पॉइंट को सेंटर बोल दें, फिक्स पॉइंट से डिस्टेंस उस ऑब्जेक्ट की रेडियस बोल दें, हमेशा कांस्टेंट बनी रहे। रेडियस जैसे सर्किल में हमेशा सेम बनी रहती है। तो बहुत सारे एग्जाम्पल हैं सर्कुलर मोशन के, प्रैक्टिकल एग्जाम्पल्स जैसे क्लॉक में hour hand, minute hand, second hand, earth sun earth moon वाला एग्जाम्पल भी ऐसे ले लेते हैं अब उनका, लेकिन मोशन इतना सिंपल से सर्कुलर मोशन नहीं होता, थोड़ा सा इलिप्टिकल होता है। बट इन जनरल बहुत सारे हम लोग एग्जाम्पल सर्कुलर मोशन के ऐसे बोल सकते हैं एवरीडे लाइफ में, जैसे साइकिल को अगर हम लोग स्टैंड पे खड़ा कर दें, व्हील को चला दें तो किसी पॉइंट का मोशन, या फिर हम अपने एवरीडे लाइफ में जैसे देखते हैं ऐसी मैकेनिज्म जहाँ पे कहीं पे भी व्हील का यूज हो रहा हो, गियर का यूज हो रहा हो, हमने बॉटल के कैप को खोलना है तो कैप को खोलते वक्त किसी पॉइंट का, फैन की अगर हम बात करें तो फैन के किसी पॉइंट का मोशन देख लें, तो जहाँ पे भी रोटेशन हो रहा है, अब रोटेशन में बस ये है कि रोटेशन बॉडी का होता है, और जब हम सर्कुलर मोशन की बात करते हैं तो हम एक पार्टिकल की पॉइंट मास की बात कर रहे होते हैं। तो एक पॉइंट मास या पार्टिकल है जो सर्किल में चल रहा है पी, हम उस सर्कुलर मोशन को एनालाइज कैसे करेंगे। अब एनालाइज करने का मतलब क्या है कि मोशन जब भी एनालाइज किया जाता है, डिस्क्राइब किया जाता है, तो उसकी काइनेमेटिक्स में डिस्क्राइब करते वक्त हमें उसकी number one position, number two displacement, number three velocity, number four acceleration, ये चार चीज़ों की जरूरत पड़ती है। यहाँ पे भी ऐसे पड़ेगी, सर्कुलर मोशन में भी ऐसे पड़ेगी। तो मान लीजिए ये जो हमारा एक P है वो एक C का जो सर्किल का सेंटर है उसके अबाउट ये P particle या पॉइंट मास सर्किल में घूम रहा है, R इस सर्किल की रेडियस है। मैंने इस जो C है सर्किल का सेंटर उसको ओरिजिन मान लिया और X और Y axis बना लिए। X और Y axis के टर्म्स में पार्टिकल की पोजीशन हमने लिख ली x comma y। ये x comma y उस पार्टिकल के पोजीशन कोऑर्डिनेट्स है। अब देखिए ये अगर सर्किल की रेडियस r है तो ये रही P किसी समय r circle की रेडियस, और मान लेते हैं कि ये एंगल है किसी समय थीटा, तो आपको मालूम है ये वाला होगा r cos theta, ये, ये यही तो x है, और ये वाली डिस्टेंस होगी r sin theta, ये y है। X is equal to r cos theta, y is equal to r sin theta, दोनों को स्क्वायर करके ऐड कर दो तो cos square theta plus sin square theta one, तो r square x square plus y square, तो r आ जाएगा under root x square plus y square, और tan theta perpendicular upon base से tan theta y by x, तो थीटा आ जाएगा tan inverse y by x।
अब आप ये बताओ, r under root x square plus y square है, ठीक है भाई, समझ में आता है, पाइथागोरस से भी निकाल सकते थे। एक्स वाई आर थीटा आपस में रिलेटेड है। तो मैं पूछना ये चाहता था कि मान लीजिए मुझे इस पार्टिकल की पोजीशन बतानी है, मैं एक्स वाई का यूज करूं तो देखिए एक्स वाई में क्या है कि ये फर्स्ट क्वाड्रेंट है, ये सेकंड है, ये थर्ड है, ये फोर्थ है, तो x y they are continuously changing in values as well as sign. First quadrant में दोनों पॉजिटिव है, यहाँ पे एक पॉजिटिव निगेटिव, एक पॉजिटिव निगेटिव, यहाँ पे दोनों निगेटिव, यहाँ पे दोनों निगेटिव, सॉरी यहाँ पे एक पॉजिटिव निगेटिव, तो ये एक्स वाई अपनी वैल्यू लगातार चेंज हो रहे हैं। अगर हम पार्टिकल की पोजीशन बताने के लिए एक अल्टरनेटिव तरीका यूज करें, और वो अल्टरनेटिव तरीका है आर कॉमा थीटा के टर्म्स में। अब आर कॉमा थीटा के टर्म्स से मतलब ये कि आर तो देखिए जब भी पार्टिकल यहाँ पहुंचे सर्किल में, यहाँ पहुंचे या कहीं भी पहुंचे, आर तो उसकी सेंटर से डिस्टेंस वो तो फिक्स है। थीटा जो है वो चेंज हो रहा है। थीटा यहाँ पे जीरो था, फिर जीरो से लेके ninety, ninety, one eighty, one eighty से टू सेवेंटी, थ्री सिक्सटी, थीटा लगातार चेंज हो रहा है। थीटा पाई के टर्म से लिखना हो pi by two, pi, three pi by two, two pi, फिर ऐसे बढ़ता रहेगा। थीटा इज द एंगल जो कि हम पाई के टर्म से या डिग्री के टर्म से लिख सकते हैं, वो लगातार चेंज हो रहा है। तो जो थीटा है वो इस पार्टिकल की पोजीशन बताने के लिए ज्यादा बेटर तरीका है, क्योंकि देखिए आर कॉमा थीटा में क्या कि आर तो फिक्स है, थीटा आप बता दो तो पार्टिकल की पोजीशन बताइए। आपने, आपने बोला थीटा 120 तो यानी कि 90 से बड़ा, 180 छोटा यहाँ कहीं होगा। आपने बोला 210 यहाँ कहीं होगा। आपने बोला 300 तो 270 से ज्यादा और 360 से कम यहाँ कहीं भी होगा, 30 डिग्री इधर 270 पे जोड़ के। तो हम थीटा के थ्रू पार्टिकल की पोजीशन बताएं तो हमें दो वेरिएबल नहीं यूज करने पड़ेंगे, एक्स कॉमा वाई एक ही वेरिएबल से हो जाएगा। और जो थीटा है वो उस पार्टिकल की Angular Position कहलाएगा। क्या कहलाएगा? Angular position. और सिंस ये बेटर मैनर है, ये बेटर तरीका है डिस्क्राइब करने का पार्टिकल की पोजीशन, इसलिए थीटा पार्टिकल की Angular Position कहलाता है। तो जैसे वन डायमेंशनल मोशन में पार्टिकल की पोजीशन आप उसकी एक्स एक्सिस पे पार्टिकल की पोजीशन एक्स कोऑर्डिनेट से बताते थे, जो कि प्लस माइनस से जीरो हो सकता था, तो वैसे सर्कुलर मोशन में पार्टिकल की पोजीशन थीटा से बताते हैं। और थीटा फिजिक्स में जब भी प्रॉपर लिखा जाएगा यूनिट के साथ तो radian में लिखा जाएगा, तो थीटा कहलाता है Angular Position, एक्स कहलाता है लीनियर पोजीशन, थीटा कहलाता है angular position. Theta angular position x linear position का काउंटर पार्ट है। जैसे हम लोग वन डायमेंशनल मोशन में लीनियर पोजीशन एक्स यूज करते थे, वैसे यहाँ पे Angular Position थीटा यूज करते हैं। तो जैसे वहां पे लीनियर displacement होता था, वैसे यहाँ पे Angular displacement होगा। जैसे वहां पे लीनियर VELOCITY होती थी, यहाँ पे Angular Velocity होगी। जैसे वहां पे लीनियर टर्म्स में हम लोग ACCELERATION देखते थे, बाद में उसको एटी बोलेंगे, वैसे यहाँ पे एंगुलर टर्म्स में ACCELERATION देखेंगे। ये सारी चीजें आएंगी यहाँ पे। तो अब देखिए पहली चीज है कि DISPLACEMENT क्या होता था।
Change in position. Linear displacement क्या होता था? Change in linear position. Delta x linear displacement क्या होता था? Change in linear position, final position minus initial position, x two minus x one. तो वैसे Angular displacement क्या होगा? तो Angular displacement होगा change in angular position, final angular position minus initial, theta two minus theta one radian में, ये हो गया Angular displacement. ठीक है। अच्छा, ये बताने की जरूरत नहीं कि पोजीशन वेक्टर कैसे लिखेंगे। पोजीशन वेक्टर इस पॉइंट की पार्टिकल की x i cap plus y j cap, x r cos theta i cap plus r sine theta j cap, ये पार्टिकल की पोजीशन वेक्टर सर्कुलर मोशन में लिखी जा सकती है। अब ये आ जाइए, मैं अपने एंगुलर जो काइनेमेटिक वेरिएबल है उसी को आगे बढ़ाता हूँ। Angular displacement मैंने बताया था theta two minus theta one. अब यहाँ पे एक साइन कन्वेंशन यूज करते हैं कि एंटी क्लॉक है तो पॉजिटिव, क्लॉक है तो नेगेटिव। ये बिल्कुल वैसे ही जैसे right side positive left side negative मान लेते हैं, मतलब मान लेने का मतलब इससे कन्वेंशन ओनली, बाकी आप जैसा क्वेश्चन में दे रखा हो वैसा यूज करो। तो जैसा DISPLACEMENT के बाद नेक्स्ट हम VELOCITY की बात करते हैं। और VELOCITY जब हम लोग बात करते थे वन डी में तो एक एवरेज VELOCITY, एक इंस्टेंटेनियस VELOCITY. एवरेज VELOCITY होती थी total displacement upon total time, sense होता था बड़ा time interval delta x upon delta t. तो वैसे यहाँ पे Angular Velocity होगी और वो भी एवरेज Angular Velocity, ओमेगा से उसको डिनोट करेंगे। तो total angular displacement upon total time radian per second में। अगर इंस्टेंटेनियस Angular Velocity चाहिए तो भी DISPLACEMENT अपॉन टाइम है, लेकिन इंटरवल छोटा है तो delta theta d theta delta t d t, d theta by d t radian per second. तो जैसे वहां पे d x upon d t होता था वैसे यहाँ पे d theta by d t होता है। तो omega is equal to d theta by d t. सारे काइनेमेटिक वेरिएबल्स में VELOCITY जो है सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, वैसे यहाँ पे सर्कुलर मोशन में angular velocity d theta by d t, angular velocity omega d theta by d t, velocity vector है। बट सर्कुलर मोशन के वेक्टर थोड़े से जो काइनेमेटिक वन डी वाले वेक्टर्स थे उनसे थोड़े से डिफरेंट होते हैं। रीजन बीइंग कि कुछ सर्कुलर मोशन में एंगल है, एंगल या तो एंटी क्लॉक होता है या तो क्लॉक होता है। अब घड़ी की सुइयां देखिए, क्लॉक चल रही है। एंटी क्लॉक और क्लॉक का जो जो सेंस होता है वो तो देखिए एक सेंस है, उसको वेक्टर, वेक्टर तो स्ट्रेट लाइन से नोट करते हैं, उस सेंस को वेक्टर के टर्म से रिप्रेजेंट करने का एक तरीका होता है। और वो तरीका होता है आप अपने हाथों को, राइट हैंड को लो, जिस समय मैं बोल रहा हूँ वीडियो में उस समय आप ये दो फिगर देखो और अपने राइट हैंड को, राइट हैंड को इन फिगर के सामने रखो। जो प्लस जेड लिखा हुआ है उस फिगर में अपने राइट हैंड की फिंगर्स को कर्ल करो। कैसे कर्ल करो? प्लस जेड, ये देख लीजिए आप, ये है anti clock, anti clock sense में कर्ल करो। जब आप एंटी क्लॉक सेंस में कर्ल कर रहे होगे तो आप देख रहे होगे आपका जो थंब है वो प्लस जेड में आ रहा होगा। बस यही होता है एंटी क्लॉक का vector direction. Anti clock is outward normal, plus Z अगर एक्स वाई प्लेन है बोर्ड का प्लेन तो प्लस जेड। अब जो माइनस जेड वाला फिगर है ये वाला, इसमें आप अपना राइट हैंड रखो, फिंगर्स को कर्ल करो क्लॉक।
फिंगर्स को आप जब क्लॉक कर्ल कर रहे होगे तो आपका देख रहे होगे थंब अंदर जा रहा होगा, माइनस जेड जा रहा होगा। तो अगर प्लस जेड आउटवर्ड नॉर्मल था तो माइनस जेड इनवर्ड नॉर्मल है। प्लस जेड अगर टुवर्ड्स द ऑब्जर्वर था तो minus Z away from the observer है। प्लस जेड अगर टुवर्ड्स द ऑब्जर्वर था तो minus Z away from the observer है। ये होती है Angular Velocity की डायरेक्शन। तो Angular Velocity ये आपका एक वेक्टर है, वैल्यू निकालोगे d theta by d t से, डायरेक्शन बताओगे प्लस जेड या माइनस जेड से। मान लो जैसे थीटा एक क्वेश्चन मैंने कराया था क्लास में, t square minus two t plus one दे रखा है, इसमें Angular displacement पूछा वन से टू के बीच में, तो एक बार वन रख के निकाल लो आप कितना एंगल है, टू रख के निकाल लो कितना है, theta two minus theta one कर लो, ये इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में जीरो आ रहा है, रख के देखना आप। Angular Velocity पूछी उसी वन से टू के इंटरवल में, delta theta upon delta t कर लो। इंस्टेंटेनियस करते वक्त d theta by d t is differentiation, t square का two t minus two t का माइनस टू, वन का constant zero, two t minus two. अब ओमेगा आ गया मान लीजिए जैसे इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में टू टी माइनस टू, तो देखिए आप टाइम के साथ बदल रहा है, और ओमेगा अगर टाइम के साथ बदल रहा है तो एंगल को कवर करने की रेट टाइम के साथ बदल रही है, और अगर एंगल को कवर करने की रेट टाइम के साथ बदल रही है, मान लीजिए बढ़ रही है, तो जल्दी जल्दी एंगल कवर कर रहा है, तो इसका मतलब फास्ट हो रहा है, फैन जैसे एक्सेलरेट हो रहा हो, आपने टू से थ्री नॉब कर दिया हो, बढ़ा दिया हो, और या आपने थ्री से टू कर दिया और स्लो डाउन हो रहा हो, टाइम के साथ अगर एंगल ओमेगा घटने लगे, एंगल को कवर करने की रेट घटने लगे, तो नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन है। लेकिन अगर ओमेगा कांस्टेंट रहे, यानी कि उसी रेट से एंगल कवर करे, पहला रिवोल्यूशन भी उसी टाइम में, अगला रिवोल्यूशन भी उसी टाइम में, तो हम उसको बोलते हैं uniform circular motion. Omega constant होता है तो हम उसको बोलते हैं यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। और यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में ओमेगा यानी कि VELOCITY चेंज नहीं हो रही है। जैसे यूनिफॉर्म मोशन में VELOCITY चेंज नहीं होती तो ACCELERATION जीरो होता था, वैसे यहाँ पे Angular Acceleration जीरो होता है, अल्फा से डिनोट करते हैं। अगर यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन है तो उसमें अल्फा जीरो है। यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में VELOCITY कांस्टेंट नहीं है, Angular Velocity कांस्टेंट, Angular Velocity. और कितना होता है ओमेगा, तो मैंने क्या बताया, delta theta upon delta t. तो भाई एक रिवोल्यूशन में कितना एंगल घूम जाता है, टू पाई। एक रिवोल्यूशन में जो टाइम लगा उसको टाइम पीरियड टी मान लिया, तो ओमेगा का एक और फॉर्मूला आ गया टू पाई अपॉन टी। कहाँ से आया, भाई delta theta upon delta t से आया। टी टाइम पीरियड है जिसे एक हर एक रिवोल्यूशन हो रहा है, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन है, तो omega two pi upon t. भाई नॉन यूनिफॉर्म होगा तो omega two pi by t क्यों लगाओगे, वो तो हर समय चेंज होता रहेगा ओमेगा। तो ये omega two pi upon t uniform circular motion. लेकिन अगर ओमेगा वेरिएबल हुआ, एंगल को कवर करने की रेट घटी बढ़ी, जैसे मान लीजिए फैन फास्ट या स्लो डाउन हो रहा है, तब अब जो घड़ियों की जो second hand hour hand minute hand होती है वो तो ओमेगा कांस्टेंट से चलती रहती है, वो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन है। पर अगर ओमेगा वेरिएबल हुआ तो नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में ओमेगा के बदलने की रेट होगी, जैसे VELOCITY के बदलने की रेट होती है ACCELERATION, वैसे Angular Velocity के बदलने की रेट Angular Acceleration, अल्फा से नोट करते हैं। वो भी बड़े इंटरवल में निकालोगे तो delta omega upon delta t.
ओमेगा radian पर सेकंड में था तो radian per second per second radian per second square, और अगर छोटे टाइम इंटरवल में इंस्टेंटेनियस निकालोगे तो d omega by d t radian per second square आ जाएगा। अब जैसे पिछले क्वेश्चन में ओमेगा जहाँ टू टी माइनस टू आया था उसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो अल्फा आ जाएगा टू टी माइनस टू का differentiation two radian per second square. तो ये आपका जो है मेन जो है रिलेशन है, ये मैंने लिखा भी था, alpha d omega by d t जैसे A d v by d t होता था, omega d theta by d t जैसे v d x by d t होता था, और टाइम टी सेकेंड एक रिवोल्यूशन का टाइम है, तो एक सेकेंड में वन अपॉन टी रिवोल्यूशन होंगे, वन अपॉन टी रिवोल्यूशन को फ्रीक्वेंसी बोलते हैं, तो एफ वन अपॉन टी रख लो, तो ओमेगा जो टू पाई बाई टी होता है वन अपॉन टी को एफ लिख लें तो टू पाई एफ भी बन जाएगा, टू पाई एफ में एफ फ्रीक्वेंसी है, ओमेगा Angular Velocity है। तो angular position, angular displacement, angular velocity, angular acceleration की बेसिक Definition, फॉर्मूले, वेक्टर की डायरेक्शन कैसे बताते हैं, सर्कुलर मोशन के बेसिक्स, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन क्या होता है, नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन क्या होता है, सारे बेसिक्स आपने सीख लिए। इसके बावजूद अगर कोई डाउट है तो कमेंट कर देना, मैं उसका रिप्लाई करूंगा नीचे कमेंट बॉक्स में। और चाहो तो आप पूछो तो ऐप डाउनलोड करके जो भी आपको क्वेश्चन डाउट आए उनकी आप स्नैपशॉट या पिक खींचो, ऐप में अपलोड कर दो और एट द अर्लीस्ट आपको उसका रिस्पॉन्स वहाँ पे मिल जाएगा। फिजिक्स से नहीं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायो आप किसी के भी कर सकते हैं।